हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे, सबकी पढ़ाई शानदार चल रही होगी। प्यारे बच्चों, Rajasthan Electricity Board में भर्ती से संबंधित या फिर वैकेंसी संबंधित एक नोटिफिकेशन है वो काफ़ी दिनों से वायरल हो रहा है। एक्चुअली मेरे पास में ये नोटिफिकेशन काफ़ी दिन पहले ही आ गया था, लेकिन इसके बारे में कोई जानकारी दी नहीं। लेकिन अभी वो नोटिफिकेशन वो काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पे, खास तौर से यूट्यूब पे चलने लगा, जिसकी वजह से बहुत सारे बच्चों ने मुझे भी मैसेज किया, वो नोटिफिकेशन भी सेंड किया, सर एक्चुअल में ये क्या चीज़ है, ये भर्ती कब तक आने वाली है, ये भर्ती से संबंधित है या फिर क्या चीज़ है, इसके बारे में जानकारी दीजिए। तो मैंने सोचा क्यों ना इस नोटिफिकेशन के बारे में डिटेल में बात कर लेते हैं, है ना। इसके अंदर लगभग उनतीस सौ से ज़्यादा वैकेंसी के बारे में बताया गया। इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड का जो नोटिफिकेशन है उसके बारे में भी अपन बात करेंगे, और साथ ही राजस्थान रोडवेज या वाटर वर्क से संबंधित जो भी तकनीकी भर्तियां उनके बारे में भी क्या एक्चुअल में स्थिति चल रही है उनसे भी मैं आपको अवगत करवाने वाला हूं। और साथ ही एक चीज़ मैं आपको साथ ही और बताता हूं, जो बच्चे एएलपी टेक्नीशियन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हर संडे को हमारे मोबाइल एप्लीकेशन पे फ्री में टेस्ट रहता है। तो आज वेनेसडे है, संडे को बिल्कुल फ्री एएलपी का फुल लेंथ मॉक टेस्ट है, वो हमारे mobile application Technical Job Gyan पे अवेलेबल रहेगा, उसको जरूर अटेंड करिएगा। बिल्कुल हूबहू R R R B A L P का जो सिलेबस है उस पर आधारित है, और आप अपनी तैयारी को जरूर पर रखिएगा, कोई भी आपका पैसा नहीं लगेगा। समय समय पे काफ़ी सारी फ्री चीज़ें एप्लीकेशन पे मैं डालता रहता हूँ, जिसके बारे में अगर आप Telegram चैनल में ऐड हो जाओगे तो उसके बारे में आपको समय समय पे जानकारी मिल जाएगी। वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram चैनल के भी लिंक प्रोवाइड करवा रहा हूँ, अगर ज्वाइन नहीं किया है तो मेरे साथ परमानेंट जुड़ने के लिए उसको भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए बात कर लेते हैं एक्चुअल में इस नोटिफिकेशन का मतलब क्या है, उसमें मैं आपको लेके चलता हूं, लेकिन उससे पहले इस नोटिफिकेशन में लिखा हुआ क्या है वो देख लीजिए। देखिए, actual recruitment of direct recruitment quota vacancy in five विद्युत निगम, यानी कि जो पांचों बिजली कंपनियां ना उनमें एक्चुअल रिक्वायरमेंट कितनी है उसके बारे में लिखा गया। पांचों एक जो कंपनियां कौन कौन सी है, उत्पादन होगी, पारेषण होगी, उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन की तीनों कंपनियां होगी। तो पांचों कंपनियों के अंदर क्या क्या रिक्वायरमेंट है उसके बाद पांचों कंपनियों के यहाँ पे इन्होंने नाम दे रखे हैं, किसके अंदर किस चीज़ की कितनी जरूरत है उसके बारे में, उसके बाद टोटल वैकेंसी के बारे में बताया गया है। वैसे तो यहाँ पे कई सारी वैकेंसी है, जैसे कि नॉन टेक्निकल भी वैकेंसी है और टेक्निकल भी वैकेंसी है। टेक्निकल वैकेंसी के बारे में अगर अपन देखें थोड़ा सा यहाँ पे देखिए, असिस्टेंट इंजीनियर इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल है, इसके लिए बारह वैकेंसी है। सिविल के लिए चार वैकेंसी है, सी एंड आई कम्युनिकेशन के लिए एक वैकेंसी है और IT के लिए यहाँ पे ग्यारह वैकेंसी है। उसके बाद देखिए जूनियर इंजीनियर की पोजीशन नंबर सात पे आपको दिखाई दे रही होगी। बिजली बोर्ड में राजस्थान में JEn की भर्ती का काफ़ी सारे बच्चे इलेक्ट्रिकल वाले खासतौर से इंतजार करते हैं, तो इसके लिए टोटल मिलाकर के छह सौ पैंतीस वैकेंसी यहाँ पे बताई गई है।
JE Civil के लिए भी टोटल मिलाकर के यहाँ पे 110 वैकेंसी है और जूनियर इंजीनियर कम्युनिकेशन है ना, इसके लिए भी टोटल 57 वैकेंसी और फायर एंड सेफ्टी के लिए भी टोटल 7 वैकेंसी बताई गई है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो लगभग लगभग साढ़े सात सौ के आसपास में वैकेंसी है। एक्चुअल में पहले ये जो वैकेंसी थी ना एक सौ आठ सौ पचास प्लस वैकेंसी थी, उसके बाद इस वैकेंसी को घटाया गया। उसके बारे में आपको आगे बताने वाला हूँ इसका क्या रह जा रहा है, इस नोटिफिकेशन का क्या मतलब है। उसके बाद देखिए IT वाले जो बच्चे हैं, पहले क्या होता था, तीनों जो अपनी डिस्ट्रीब्यूशन वाली कंपनियां थी उसके अंदर टेक्निकल हेल्पर के नाम से IT की भर्ती आती थी, IT के पोस्ट को टेक्निकल हेल्पर के नाम से जाना जाता था। लेकिन अभी पांचों ही कंपनियों के अंदर एक कॉमन नाम कर दिया इनकी तरफ से, टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड है ना, जैसे कि यहाँ पे इन्होंने ब्रैकेट में भी डाल रखा है, अभी IT की है। इसके अंदर टोटल मिलाकर के जो वैकेंसी बताई गई है 815 वैकेंसी बताई गई है। अब ये जो 815 वैकेंसी है इसमें भी अलग अलग कंपनी के हिसाब से भी इन्होंने बता रखा है किस कंपनी की कितनी वैकेंसी है वो भी आप देख लीजिए। छह सौ इक्यासी वैकेंसी है आर वी एन यानी कि राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन पावर प्लांट वाली जो जॉब है उसके अंदर छह सौ इक्यासी वैकेंसी है। उसके बाद में पारेषण के अंदर कोई भी वैकेंसी नहीं है। उसके बाद जेवीवीएन के अंदर 132 वैकेंसी बताई गई है और एवीवीएन के अंदर दो वैकेंसी है, बाकी यहाँ पे जोधपुर के अंदर कोई वैकेंसी है नहीं। तो इस हिसाब से IT वाले बच्चों के लिए टोटल जो वैकेंसी है वो 813 वैकेंसी खाली है। और ये नोटिफिकेशन कब कर, ये डिटेल्स वैकेंसी की कब की है, उसके बाद में भी और ज़्यादा वैकेंसी खाली हुई है, आपको पता ही होगा टाइम के साथ में स्टाफ रिटायरमेंट होता है। तो टोटल मिलाकर के उनतीस सौ उनहत्तर वैकेंसी खाली थी। कब की डिटेल्स है ये, नौवां महीना 2023 यानी कि सितंबर 2023 की बात है। अब एक्चुअल में ये नोटिफिकेशन अभी क्यों आया, इसका मतलब क्या है, उसके बारे में भी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं। तो चलिए उसके बारे में बात कर लेते हैं। एक्चुअल में हुआ क्या था कि इनकी तरफ से मई के महीने में वित्त विभाग को एक फाइल भेजी गई थी मंजूरी के लिए भी इतने पदों पे हमारे को मंजूरी चाहिए। कब भेजी गई थी? मई 2023 के अंदर इनकी तरफ से फाइल भेजी गई थी मई 2023 में। उसके अंदर टोटल इनकी तरफ से जो वैकेंसी भेजी गई थी ना, टोटल वैकेंसी वो भेजी गई थी बत्तीस सौ सत्तासी पदों की वैकेंसी भेजी गई थी। उसके बाद वित्त विभाग ने दोबारा से इस फाइल को लौटा दिया। उन्होंने बोला कि जितनी आपको एक्चुअल रिक्वायरमेंट है कम से कम वैकेंसी को हमें मतलब अप्रूव करने वाले जो आपको ज़्यादा जरूरी है वो ही हमारे को भेजिए। तो उसके बाद में एक्चुअल जो रिक्वायरमेंट का अभी आपने नोटिफिकेशन देखा है वो सितंबर के महीने में दोबारा से इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की तरफ से वित्त विभाग को भेजा गया था। तो उसके अंदर अभी जो वैकेंसी इन्होंने कितनी दिखा रखी है उनतीस सौ छियानवे के आसपास वैकेंसी है। और ये जो कटौती हुई ना इसमें भी ज़्यादातर वैकेंसी वो जेई की वैकेंसी है, क्योंकि पहले साढ़े आठ सौ के नौ सौ के आसपास में वैकेंसी थी, अभी कुछ कटौती हुई है। टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड IT वाले बच्चों की वैकेंसी के अंदर कोई भी कटौती हुई नहीं है। तो एक्चुअल में इस नोटिफिकेशन का मतलब ये था, मई के महीने में इनकी तरफ से बत्तीस सौ सत्तासी पदों के लिए मंजूरी के लिए फाइल भेजी गई। उसके बाद मई के बाद में फिर से वित्त विभाग की तरफ से इनको बोला गया वैकेंसी को कम करिए, एक्चुअल रिक्वायरमेंट ही हमारे को भेजिए। तो इन्होंने एक्चुअल रिक्वायरमेंट फिर से वित्त विभाग को भेजी।
सितंबर के महीने में, उसके बाद शायद नवंबर के महीने के आसपास में राजस्थान के अंदर चुनाव जो अपने चुनाव थे उनकी आचार संहिता लग गई, उसके बाद में कोई भी इसका नोटिफिकेशन वगैरह कुछ भी भर्ती का आया नहीं। अब एक्चुअल में बात यह है कि ये भर्ती कब तक आ सकती है, आएगी भी या नहीं आएगी। ये नोटिफिकेशन बिल्कुल भर्ती से संबंधित है, खाली पोस्टें एक्चुअल जो रिक्वायरमेंट है वित्त विभाग को भेजी गई उससे संबंधित है। उम्मीद यही करते हैं कि इस बार उनतीस सौ छियानवे जो पद है उन पर भर्ती के लिए मंजूरी मिल जाएगी वित्त विभाग की तरफ से, क्योंकि दोबारा से कम करके वैकेंसी फिर से इनकी तरफ से भेजी गई है। अब ये वैकेंसी कब तक आ सकती है? देखिए, जितनी भी वैकेंसी वित्त विभाग को पहले भेजी जा चुकी थी ना, यानी कि राजस्थान में चुनाव से पहले, उनकी भर्तियां आनी स्टार्ट हो चुकी है। फॉर एग्जाम्पल राजस्थान के अंदर लाइब्रेरियन ग्रेड सेकेंड है ना, इसकी भर्ती का नोटिफिकेशन अभी अभी जस्ट आपने देखा ही होगा, अभी फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं और उसकी भर्ती वित्त विभाग के पास में मंजूरी के लिए चुनाव से पहले भेज दी गई थी। यानी कि जो भर्तियां पहले वित्त विभाग को मंजूरी के लिए भेजी गई थी या फिर मंजूरी मिल गई थी ना, वो भर्तियां अभी करंट के अंदर आनी स्टार्ट हो गई, तो ये भर्ती भी आपको बहुत जल्द देखने को मिल सकती है। और वैसे थोड़ी सी दिक्कत ये है कि अभी लोकसभा के चुनाव है तो लगभग अप्रैल लास्ट तक मेरे हिसाब से आचार संहिता लग जाएगी, उसके बाद लगभग दो एक महीने तक कोई काम होगा नहीं। उम्मीद यह है कि जुलाई अगस्त के आसपास तक ये वैकेंसी आ सकती है। वैसे अगर मेरी ओपिनियन इसके बारे में आप जानो ना, तो अगला जो फाइनेंशियल ईयर है, है ना, एक अप्रैल से जो स्टार्ट होने वाला है, एक अप्रैल 2024 से एक अप्रैल 2025 तक का है ना, 30 मार्च 2025 तक का, उसके अंदर ये वैकेंसी आने की प्रबल संभावना है। और ज़्यादा संभावना ये कि लोकसभा चुनाव के तुरंत बाद में जुलाई अगस्त तक आपको इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। हालांकि इसका नोटिफिकेशन कभी भी आ सकता है, क्योंकि ये ऑलरेडी वित्त विभाग के पास में वैकेंसी मंजूरी के लिए गई हुई है। मंजूरी मिली या नहीं मिले उसके बारे में भी अभी जानकारी नहीं है, मंजूरी मिल तो जाएगी, लेकिन एक्चुअल में अगर मंजूरी पहले ही मिल चुकी है तो ये वैकेंसी का नोटिफिकेशन बहुत जल्दी भी आ सकता है। इसलिए आपको अपनी तैयारी है उसको अच्छी तरीके से करना है और 100% वैकेंसी आएगी, उम्मीदें नहीं छोड़नी है। Rajasthan Electricity Board के अंदर भी ये वैकेंसी आने वाली है, ध्यान रखना। उसके बाद देखिए राजस्थान रोडवेज है, उसके अंदर भी बावन सौ पद थे जो भेजे गए थे वित्त विभाग को मंजूरी के लिए, उनकी फाइल वित्त विभाग ने रिटर्न की थी और बताया गया था, बोला गया था भी जरूरी है वही पद हमारे को भेजिए। बावन सौ जो पद थे ना, उनमें से आईटी के लिए पंद्रह सौ वैकेंसी थी और मैकेनिकल जेई लेवल के भी कुछ वैकेंसी थी। इसके बाद में बावन सौ पदों को घटा करके इन्होंने अट्ठाईस सौ पद थे रोडवेज ने दोबारा वित्त विभाग के पास में भेजे। अब इन अट्ठाईस सौ पदों में आईटी की कितनी वैकेंसी है इसके बारे में तो कोई भी ओपन चीज बाहर आई नहीं है, लेकिन अट्ठाईस सौ पद है वो वित्त विभाग के पास में मंजूरी के लिए पहले ही ऑलरेडी भेजे जा चुके हैं, तो इसकी भी वैकेंसी कभी भी आ सकती है, अगले फाइनेंशियल ईयर के अंदर आने की और ज़्यादा संभावना है। उसके बाद राजस्थान वाटर वर्क्स है, तो उसमें तो तीन चार सालों से चल ही रहा है, है ना। कई बार उसमें क्या हो रहा है कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन में चेंज करने को लेकर के, कई बार एक्सपीरियंस को लेकर के, पहले उसमें आईटीआई थी नहीं, इस बार अभी वो आईटीआई लागू करने के संबंधित नए नियम बनाए हैं, जिसकी वजह से वो भर्ती काफ़ी ज़्यादा मतलब डिले हो रही है। आने के तो वो भी वैकेंसी कभी भी आ सकती है, लेकिन उसका अपन बहुत ज़्यादा ऐसे कह नहीं सकते भी इस बार इस साल के अंदर ही आ जाएगी, क्योंकि वो जो वैकेंसी तीन चार सालों से चार पाँच सालों से चर्चा में चल रही है तो वो वैकेंसी आने को कभी भी आ सकती है। लेकिन राजस्थान रोडवेज की अट्ठाईस सौ पदों वाली भर्ती और इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की जो उनतीस सौ छियानवे पदों पर जो भर्ती है ना, ये भर्ती आप ध्यान रखना कभी भी आ सकती है, उम्मीद नहीं छोड़नी है, ये वैकेंसी आने की प्रबल संभावना है। उम्मीद है ये नोटिफिकेशन किस चीज़ का था ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आई होगी। पॉजिटिव चीज़ ये बिल्कुल आपको अपनी जो भी टेक्निकल है उसकी तैयारी बहुत ही शानदार तरीके से करनी चाहिए और ख़ास तौर से जो आईटी सेकेंड ईयर में पढ़ रहे हैं या फिर बीटेक वगैरह के फाइनल सेमेस्टर में है ना, फिफ्थ सेवन्थ सेमेस्टर में, तो उन लोगों को भी अपनी तैयारी है वो करनी चाहिए। चलिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो एक प्यारा सा लाइक करना, अपने ज़रूरतमंद दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। मेरे साथ परमानेंट जुड़ने के लिए और सभी प्रकार की सरकारी तकनीकी भर्तियों के बारे में अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, Technical Job Gyan के नाम से टेलीग्राम चैनल है। और एएलपी वाले बच्चों के लिए आने वाले संडे को हमारे mobile application technical job Gyan पे बिल्कुल फ्री में टेस्ट आपके लिए आने वाला है। बाकी ऐप के अंदर आपके लिए कंटेंट वगैरह, क्लासेज वगैरह, टेस्ट सीरीज वगैरह भी उपलब्ध है। चलिए, thank you, best of luck.